बारंबार प्रणाम, मेरा नाम सूरज कुमार। आपको कोविड का दौर याद होगा। वो दृश्य याद कीजिए जब ऑक्सीजन सिलेंडर, वेंटिलेटर की कमी ने देश का बुरा हाल कर दिया था। डॉक्टरों पर दबाव था कि किसी वेंटिलेटर पर किसे लेटाएं, किसे हटाएं, पता नहीं। खूब शोर हुआ कि भारत की मेडिकल कंडीशनिंग बदल दी जाएगी। प्रस्ताव रखे गए, काम शुरू हुआ, लेकिन समय के साथ उसकी रफ्तार धीमी पड़ गई। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में एक अस्पताल है, मोतीलाल नेहरू मंडलीय चिकित्सालय। इसे लोग काल्विन अस्पताल के नाम से भी जानते हैं। अस्पताल करीब डेढ़ सौ साल पुराना है। उनचालीस साल पहले इसे मंडलीय चिकित्सालय का दर्जा मिला। अस्पताल में रोज तीन से चार हजार मरीज आते हैं, लेकिन IPHS full form Indian Public Health Standards के मुताबिक अस्पताल की स्थिति काफी बुरी है। नर्स डॉक्टर्स की भयंकर कमी से ये अस्पताल जूझ रहा है। मरीज अगर न्यूरो, गैस्ट्रो, नेफ्रो, कार्डियो संबंधित बीमारी से जूझ रहे हैं तो इसके उपचार के लिए यहाँ डॉक्टर उपलब्ध नहीं है। जिस अस्पताल में रोजाना चार हजार मरीज आते हैं उसे केवल उन्नीस डॉक्टर और छब्बीस नर्स चला रहे हैं। अस्पताल के अनुसार उसे पैंतालीस डॉक्टरों की आवश्यकता है, लेकिन छब्बीस डॉक्टरों के पद रिक्त पड़े हैं, खाली पड़े हैं। नर्सों की संख्या सौ होनी चाहिए, लेकिन मात्र छब्बीस है। पिछले महीने भी मरीजों की काफी शिकायतें आईं। एक मरीज तीन हफ्ते से अस्पताल आ रहा था, लेकिन उसे यह कहकर लौटा दिया जाता कि दर्द की दवा अभी नहीं है। मरीजों ने आरोप लगाया कि काल्विन अस्पताल में दर्द, गैस, शुगर तक की दवा नहीं है। पर्चे पर दवाएं बाहर से लिखकर डॉक्टर अपना पलड़ा झाड़ रहे हैं। दवा काउंटरों से सीधा सपाट जवाब मिलता है कि दवा नहीं है। आखिर मरीज और उनके तीमारदार करें भी तो करें क्या? इमरजेंसी और वार्ड में भर्ती लोगों को भी दवाएं समय पर नहीं मिल रही हैं। काल्विन अस्पताल के मेडिकल स्टोर प्रभारी कहते हैं कि तेलियरगंज स्थित मुख्य चिकित्सालय के मेडिकल स्टोर से दवाएं मिलती ही नहीं तो क्या करें। पैरासीटामोल की एक लाख टैबलेट की मांग करते हैं तो पांच हजार मिलती है, जबकि अस्पताल में रोज करीब तीन हजार टैबलेट डिस्ट्रीब्यूशन का औसत है। सिट्रिजिन पचास हजार टैबलेट मांगा, लेकिन एक भी नहीं मिली। दर्द की दवाएं खत्म हैं। इमरजेंसी और वार्ड में भर्ती मरीजों को स्टोर से किसी तरह से रिजर्व दवाएं दी जा रही हैं। केंद्रीय औषधि स्टोर से विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की एक लाख गोलियां मांगी, लेकिन भेजी गई केवल पाँच सौ पचास गोलियां। ऐसे में अस्पताल करे भी तो क्या करे, लेकिन व्यवस्था तो सुधारनी होगी और पहल राज्य सरकार को करनी होगी। कहा गया है कि सरकार से डॉक्टरों और नर्सों की भर्ती प्रक्रिया के बारे में बात हुई है। आश्वासन दिया गया है कि महाकुंभ तक अस्पताल में नई सुविधाएं शुरू हो जाएंगी, लेकिन साहब सुविधाओं का ही तो रोना है। जो पहले से ही बहाल सुविधाएं हैं वही सुचारू रूप से काम नहीं कर रही। पहला मकसद इसे सुधारना होगा, नई सुविधाएं की बात बाद में आनी चाहिए। उत्तर प्रदेश की सटीक खबरें जानने के लिए देखते रहिए TV9 Uttar Pradesh Uttarakhand.